Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Windows 11 24H2 में एक लेटेस्ट update आया हुआ है, वो डाउनलोड हो रहा है बट वो इंस्टॉल होने में error दे रहा है। तो आज इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको इसको फिक्स कैसे करना है। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसी और भी वीडियोस मेरे चैनल पे आती रहती हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप आएंगे सर्च बार पे और आपको यहाँ पे टाइप करना है सर्विसेज। आप सर्विसेज को ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पे जैसे ही आप डब्लू प्रेस करेंगे तो आपको एक यहाँ पे Windows update का आएगा। आप इस पर सिंपली डबल क्लिक करेंगे और आपको यहाँ से ऑटोमेटिक करना है। ऑटोमेटिक करने के बाद में आप इसको अप्लाई करेंगे और यहाँ पे आपको ओके करना है। ओके करने के बाद में आपको एक बार सर्विस को रिस्टार्ट करना है और ये थोड़ा सा टाइम लेगा, आपकी सर्विस अगेन से रिस्टार्ट हो जाएंगी। उसके बाद में आपको नेक्स्ट स्टेप में ये करना है, आपको आना है अपने पीसी पे और पीसी पे आने के बाद में आप अपनी सी ड्राइव में आएंगे और यहाँ से आपको आना है windows और आपको यहाँ पे सर्च करना है सॉफ्टवेयर डिस्ट्रीब्यूशन। आपको ये फ़ोल्डर मिल जाएगा, आप इसको ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद में आपको ये जो डाउनलोड का फ़ोल्डर दिख रहा है, इसमें जितनी भी फाइल है आपकी हैं सबको आपको डिलीट करना है। इसमें क्या होता है, कुछ ये पुराने अपडेट्स होते हैं जो कि अनवांटेड हैं, हमारे ये काम के नहीं होते। हमको इसको डिलीट करके आपका रिफ़्रेश एक ये मीन्स न्यू डाउनलोड होगा। अगर आपके कुछ एरर्स होंगे तो ये वहाँ से आपको क्लीन कर देगा। थोड़ा सा टाइम लेगा, आपको इसको क्लीन करना है। टोटली आप सॉफ्टवेयर डिस्ट्रीब्यूशन डाउनलोड पे आके इस फाइल को सभी आपको क्लीन करेंगे और क्लीन करने के बाद में आपको जैसे कि आप डिस्क क्लीनअप जानते होंगे, आपको डिस्क क्लीनअप पे आना है और डिस्क क्लीनअप को आप ओपन करेंगे तो अपनी सी ड्राइव को ऑटोमेटिकली आपका सी ड्राइव पे आएगा। आपको सिंपली ओके करना है। ओके करने के बाद में आपको यहाँ पे जितनी भी फाइल्स दिख रही होंगी, आपकी टेम्प्रेरी फाइल्स हैं और भी इसमें अननेसेसरी फाइल्स हैं, सब आपको टिक करना है और यहाँ पे आपको क्लीन अप सिस्टम फाइल्स पे करना है। क्लीन अप सिस्टम फाइल्स पे करने के बाद अगेन आपको अपना सी सेलेक्ट करना है। आप यहाँ पे ओके करेंगे और ओके करने के बाद में देख जैसे देख रही है स्कैनिंग हो रहा है, आपकी जितनी भी टेम्प फाइल होंगी। और क्या होता है, windows की कुछ ओल्ड फाइल्स होती हैं, जैसे कि आप डे बाय डे अपना विंडो update करते हैं। update करने के बाद में क्या होता है, सी ड्राइव में आपकी कुछ ये मीन्स टेम्प्रेरी फाइल्स हैं और विंडो की ओल्ड फाइल स्टोर होती रहती हैं, जिनकी वजह से कभी-कभी ऐसे ग्लिचेस आ जाते हैं कि हमारे update तो डाउनलोड तो हो जाते हैं बट वो इस जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ install error दे रहा है, कुछ ऐसे बग्स आ जाते हैं। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ से अपना विंडो को update का यहाँ से देखिए जैसे देख देख सकते हैं आप Windows update क्लीनअप हो रहा है, ये थोड़ा सा टाइम लेगा और इसके बाद में ये आपका क्लीन कर देगा जो भी आपकी टेम्प्रेरी फाइल्स होंगी और भी जो भी अनवांटेड फाइल्स हैं और windows की ओल्ड फाइल ये क्लीन हो जाएंगी। उसके बाद में जैसे कि आप देख रहे हैं ये Windows 11 24H2 का एक ये प्रीव्यू version है और प्रीव्यू version में भी हमको update देखने को मिल रहा है।
और इसका अभी तक तो कोई मीन्स ऑफिशियल लॉन्च तो नहीं आया हुआ। अगर कोई भी ऑफिशियल लॉन्च आता है तो मैं उस पर वीडियो बनाता हूँ। और बाकी जैसे कि आप देख रहे हैं आपको सभी, और ये जैसे कि मैंने बताया था आपको टेम्परेरी windows फाइल्स होती हैं, आपको यहाँ से भी क्लिक करना है, अगेन आप ओके पे क्लिक करेंगे और आपको यहाँ से फाइल्स को डिलीट कर देना है। जैसे ही आप डिलीट फाइल्स पे करेंगे तो आपको यहाँ पे क्लीनिंग पे यहाँ पे जो भी आपको क्लीन हो रहा होगा सब यहाँ पे दिखाएगा। थोड़ा सा टाइम लगेगा, आपका windows की फ़ाइल सभी क्लीन हो जाएंगी। उसके बाद में हमें देखते हैं, अगर ये नहीं होता है उसके बाद में हम नेक्स्ट स्टेप देखते हैं, हमें नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है। जैसे कि ये थोड़ा सा टाइम लग रहा है बस यहाँ पे, ये होने के बाद में उसके बाद में जब तक हम अपने ब्राउज़र पे आते हैं, ये जो मैं बता रहा हूँ ये नेक्स्ट स्टेप है, ये आपका बैकग्राउंड में थोड़ा सा टाइम लेगा, ये दस मिनट पाँच मिनट लेगा, ये क्लीन हो जाएगा आपका। उसके बाद आपको अपने एक ब्राउज़र पे आना है, ब्राउज़र पे आप सर्च करेंगे Windows 11 Insider Preview. जैसे कि आप यहाँ से Windows 11 Insider Preview search करेंगे, Windows 11 Insider Preview, आपको फर्स्ट वाली वेबसाइट पे क्लिक करना है या तो डाउनलोड पे भी आप क्लिक कर सकते हैं। आपको एक चीज़ ध्यान रखिएगा, आपको आर्म सिक्सटी फोर पे नहीं करना। ये क्या है, जैसे कि मान लीजिए कि मेरा ये सी ड्राइव है और सी ड्राइव में जैसे आप देख रहे हैं इसकी सभी एक्सट्रैक्ट फाइल्स हैं सी windows की, और इनका ही एक विनरार का विनरार का आईएसओ फाइल बना करके इन्होंने अपलोड कर दिया डायरेक्टली। हाँ, तो आपको क्या करना है, आपको सेकंड वेबसाइट पे आना है, आप इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में आपको अपना यहाँ से ऊपर टॉप में आपको दिख रहा होगा, यहाँ से आपको Windows 10 और 11 पे इस पर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद में आप थोड़ा नीचे आएंगे, आपको यहाँ पे एक दिखेगा सेलेक्ट एडिशन, आप सिंपली इस पर क्लिक करेंगे और आपको अपना बिल्ड पहले चेक करना है कि आपका बिल्ड कौन सा। तो बिल्ड चेक करने के लिए आपको सिंपल है, आपको सिंपली आना है अपने सिस्टम पे और सिस्टम पे आने के बाद में आप आएंगे अबाउट। अबाउट में जैसा कि आप देखेंगे ओ ओ एस बिल्ड दिखा दिखा हुआ लिखा हुआ है यहाँ पे two six zero five eight, आप यहाँ से अपना मैच करेंगे two six zero five eight, आप मीन्स आपका ये वाला बिल्ड है। अगर आपका ये बिल्ड मैच होता है सेटिंग में जाके, जैसे मैंने बताया यहाँ से आकर के आप यहाँ से भी मैच कर सकते हैं। जो विंडो आपका मैच हो जाएगा आप उस पर उस पर सिंपली क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको कंफर्म पे करना है। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद आप अपना यहाँ से एक प्रोडक्ट को मीन्स लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि मैं यहाँ से इंग्लिश करता हूँ, इंग्लिश यूएस करेंगे। उसके बाद आप कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद में थोड़ा सा टाइम लेगा, उसके बाद आपका डायरेक्ट डाउनलोड की लिंक आएगी, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में जैसा कि आप क्लिक करेंगे आपका यहाँ पे डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। अराउंड ये फोर पॉइंट एट जी बी का है, इसको आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद में आप रूफस की हेल्प से इसको बूटेबल बनाएंगे। अगर आपको बूटेबल बनाने में कोई भी दिक्कत आ, इशू आ रहा है, आप सिंपली ऊपर मेरे आई बटन पे आपको फुल वीडियो मिल जाएगी। अगर आपको वहाँ से भी नहीं मिलती है कुछ आप मीन्स फाइंड नहीं कर पा रहे हैं, आपको सिंपली मेरे चैनल पे जाना है, आपको वहाँ पे प्रॉपर एक फुल वीडियो मिल जाएगी Windows 11 का बूटेबल कैसे बनाते हैं, आपको वहाँ से प्रॉपर वीडियो मिल जाएगी। आपको आपको सिंपली यहाँ से डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद में आप रूफस की हेल्प से इसको बूटेबल बनाएंगे। बूटेबल बना करके आपको न्यू विंडो नहीं करना, जैसे ही आप स्क्रीन पे आएंगे बूटेबल विंडो की, जैसे आप न्यू विंडो बूट करते हैं, जैसे ही आप विंडो की बूट स्क्रीन पे आएंगे तो आपको वहाँ पे एक रिपेयर का ऑप्शन दिखेगा। सिंपली आप रिपेयर पे क्लिक करेंगे और वहाँ से आपका विंडो में जो भी दिक्कत होगी, आप update की इशू है या फिर आपका विंडो ऑन नहीं हो रहा है, ऑटोमेटिक रिस्टार्ट हो जा रहा है, आपका सारे बग इसमें फ़िक्स हो जाएंगे। आपको ये करना है। और आपका जो लास्ट स्टेप है, आ, ये स्टेप करने के बाद में आपका मीन्स हंड्रेड परसेंट आपका ये फिक्स हो जाएगा। आ, आपको आना है अपने रिकवरी ऑप्शन पे, या आपका सिस्टम, सिस्टम के बाद में आप आएंगे रिकवरी ऑप्शन पे। रिकवरी ऑप्शन पे आने के बाद में जैसा कि आप देख रहे हैं, अगर मैं बात करूँ 23h2 में, 23h2 में आपको ये फीचर नहीं मिलेगा, आपको सिर्फ ये 24h2 में ही मिलेगा देखने को। आप क्या करेंगे, आप रीइंस्टॉल नाउ पे क्लिक करेंगे। जैसे आप रीइंस्टॉल नाउ पे क्लिक करेंगे आपके पास एक कुछ ऐसा डायलॉग बॉक्स आएगा। उसके बाद में आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिया हुआ है automatically start my PC after installation. जैसे ही आपका ये कंप्लीट होगा उसके 15 मिनट बाद आपका इंस्टॉल हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं 15 मिनट बाद इस सिस्टम आपका रिस्टार्ट हो जाए तो आप इस पर टिक करेंगे, अदरवाइज़ आपको सिंपली ओके पे करना है। ओके पे क्लिक करेंगे तो आप सीधा रीडायरेक्ट हो जाएंगे अपने Windows update पे, और ये आपका थोड़ा सा टाइम लेगा चेकिंग फॉर अपडेट्स में। उसके बाद में एक आपकी यहाँ पे फ़ाइल डाउनलोड होगी, अराउंड वो फाइल होगी फोर टू फाइव जी बी की। और इसमें क्या होगा, आपका एक विंडो रीइंस्टॉल विंडो के नाम से रिपेयर विंडो सॉरी रिपेयर विंडो के नाम से इसमें आपका एक update डाउनलोड होगा। जैसे ही वो update डाउनलोड होगा आप, आप इसी में इंस्टॉल होगा, और इंस्टॉल होने के बाद में आपका सिस्टम रिस्टार्ट होगा। और आपका आ, अगर आप ये सोच रहे हैं कि रिस्टॉल होगा उसके बाद अगर आपकी फ़ाइल चली जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। आप एज इट इज़ आपका विंडो रहेगा, सी में भी आपका कुछ नहीं जाएगा और ना ही आपका डेस्कटॉप में और ना ही आपके डाउनलोड्स में कुछ नहीं जाएगा आपका। एज इट इज़ जैसे आपका विंडो है, जहाँ तक कि जो आपके एप्लीकेशंस हैं वो एप्लीकेशंस भी वैसे रहेंगे। और डेस्कटॉप में जो भी आपके आइटम्स रखे हुए हैं, फोल्डर हैं या कुछ भी हैं, वो एज इट इज़ ही रहेंगे, कुछ नहीं जाने वाले हैं। और आपका सिस्टम दो या तीन बार मिनिमम रिस्टार्ट होगा। उसके बाद में आपके जो भी बग्स होंगे ये टोटली फिक्स हो जाएगा। तो आ, मैं आपको अगर इन इनमें सबसे इजी स्टेप बताऊं तो अगर आप twenty four H two use twenty four H two use कर रहे हैं तो उसके लिए मैं आपको सबसे इजी स्टेप तो यही बताऊंगा कि आप सिस्टम पे जाएं और रिकवरी भी जा कर के यहाँ से, और आपको आ, ये fix problem using Windows update करेंगे, सबसे इजी स्टेप है। और आपका इसमें कोई डेटा भी लॉस नहीं होने वाला है, आपका जो भी बग होंगे हंड्रेड परसेंट इसमें फ़िक्स हो जाएंगे। अब मैं बात करूँ, मैंने इंस्टॉल नाउ पे क्लिक किया हुआ था, जैसे कि आ, मैं अब Windows update पे आऊँगा ये तो हमारा पुराना update है जो हमारा इंस्टॉल नहीं हो रहा, बार बार डाउनलोड हो रहा है बट ये इंस्टॉल नहीं हो रहा है, इसको आप इग्नोर करिए। अब मैं इसकी बात करूँगा रिपेयर version में, जैसे जैसा कि मैंने बताया था कि आपका उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका रिपेयर version पे आएगा। जैसे कि आप देखिए रिपेयर version, और ये डाउनलोड भी हो रहा है। डाउनलोड होने के बाद आपका आप में इसमें इंस्टॉल भी होगा, फिर आपसे परमिशन पूछेगा रिस्टार्ट। आप मीन्स बिना किसी उसके आप सिंपली रिस्टार्ट पे क्लिक करिए और थोड़ा सा वेट करिए। उसके बाद में जब आप विंडो ऑन करेंगे तो आपका हंड्रेड परसेंट फिक्स हो जाता है। अगर आपका फिक्स नहीं होता है तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट्स करिए। अगर आपका वर्किंग है तो भी कमेंट करिए, वर्क नहीं कर रहा तो भी कमेंट करिए, मैं इसका कुछ और सॉल्यूशन बताऊंगा। बट जो ये मैंने बताया रिपेयर version, ये हंड्रेड परसेंट आप में वर्क करेगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसी और भी वीडियोस मेरे चैनल पे आती रहती हैं। Okay, thank you.